हेलो गुड आफ्टरनून बच्चों। बच्चों आज का वीडियो काफ़ी ख़ास है क्योंकि बच्चों आज मेरे जो यूट्यूब चैनल पे किसी एक बच्चे ने पहला डाउट पूछा, तो बच्चों इसलिए मैं इसको बहुत ज़्यादा खास बना रहा हूँ और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आज ये वीडियो उस बच्चे के नाम जिसने मुझसे ये डाउट पूछा। तो बच्चों आप लोग प्लीज़ अपना डाउट कमेंट बॉक्स में आप दिया करो, मैं उसको अपना कोशिश करके हंड्रेड परसेंट दे के अपना उस क्वेश्चन को इजी वे में बताने का हंड्रेड परसेंट प्रयास करूँगा, कोशिश करूँगा। ठीक है बच्चों। तो बच्चों उस, उस जो स्टूडेंट था वो हमसे ये डाउट पूछा कि सर मुझे Centre of Gravity समझ में नहीं आती है और बहुत सारे ऐसे इंग्लिश में वर्ड हैं जो सर मुझे अच्छे से समझ में नहीं आती है, तो सर प्लीज़ आप इसके लिए एक छोटा सा वीडियो बना दीजिए। तो बच्चों ये वीडियो मैं लेके आ गया। तो बच्चों आओ हम लोग पहले इसको रीड करते हैं। तो बच्चों Centre of Gravity, तो बच्चों Centre of Gravity का डिफिनीशन क्या है exact? Centre of gravity is that point in the body और सेंटर सॉरी और system around which its mass और weight is evenly distributed और balanced and through which the force of gravity act. तो बच्चों जो हमारा Centre of Gravity होता है, तो Centre of Gravity बच्चों वो पॉइंट होता है जहाँ पे हमारे जो सारे बॉडी का जो वेट होता है और हमारा मास होता है वो सारा बैलेंस्ड होता है। ठीक है बच्चों, सारा जो क्या होता है बैलेंस्ड होता है, उसी को हम लोग Centre of Gravity बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Centre of Gravity. मैं आपको फिर एक बार और रिपीट कर दे रहा हूँ, जो हमारे बॉडी का जो पूरा वेट और मास होता है वो एक पॉइंट पे आके बैलेंस्ड होता है, तो उसी चीज़ को हम लोग Centre of Gravity बोलते हैं। ठीक है बच्चों, अब देखो बच्चों, अब देखो बच्चों ये नोट्स में मैंने इंपॉर्टेंट में कुछ ऐसे बात डाले हैं, वो क्या है बच्चों? तो बच्चों जो हमारा नोट्स है, the centre of gravity is fixed. तो Centre of Gravity जो होता है बच्चों एकदम फिक्स्ड होता है। ठीक है बच्चों, और ये हमारे बॉडी को शेप और साइज प्रोवाइड करता है जो कि चेंज नहीं हो सकता है। एक बार और बोलता हूँ बच्चों, जो Centre of Gravity जो होता है ये हमें फिक्स्ड शेप और साइज प्रोवाइड करता है जो कभी चेंज नहीं होता है। और बच्चों Centre of Gravity क्यों इंपॉर्टेंट है भाई, हमने इतना कुछ तो पढ़ लिया इसके बारे में, तो हमें ये भी तो जानने का हक रखना है कि Centre of Gravity why important, क्यों इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों इंपॉर्टेंट इसलिए है स्टेबिलिटी और इक्विलिब्रियम को अचीव करने के लिए। ठीक है, अगर Centre of Gravity ना रहे तो बच्चों हम लोग, हम लोग का स्टेबिलिटी और इक्विलिब्रियम हमारे बॉडी का बन ही नहीं पाएगा। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये आज का वीडियो था बच्चों, और बच्चों ये काफ़ी मत काफ़ी की पॉइंट थी, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। तो बच्चों आप लोग इसको रीड कर लेना और डिटो अगर कोई पूछ लिया ये चीज़ बता देना, और जो मैंने समझाया वो चीज़ बता देना, तो वो इंसान समझ जाएगा कि हाँ बच्चा बंदे में नॉलेज है, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही वीडियो था, शॉर्ट वीडियो था, ठीक है बच्चों, लगभग दो तीन सॉरी तीन चार मिनट का होगा। तो बच्चों please do like, subscribe, comment. और बच्चों अगर कोई भी डाउट है जो आपको नहीं समझ में आ रही है या कोई भी क्वेश्चन है तो बच्चों प्लीज़ आप लोग उस चीज़ को हमारे कमेंट बॉक्स में या मेरे ईमेल आईडी पे आप लोग सेंड कर सकते हो। और बच्चों मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि उस क्वेश्चन को एकदम इजी वे से समझाने का हक मेरा है। ओके जी, thank you.